एसडीएम कालका ने सरपंचों को गाँव में अवैध माइनिंग को रोकने के लिए जिला प्रशासन का सहयोग करने की अपील की। एसडीएम कालका ऑफिस में कई गाँव के सरपंचों के साथ एक मीटिंग का आयोजन किया गया था। इस मौके पर एसडीएम कालका रुचि सिंह बेदी ने कहा कि सरपंचों के सहयोग से ही अवैध गतिविधियों पर रोक लगाई जा सकती है। एसडीएम कालका रुचि सिंह बेदी ने जिन गाँव के सरपंचों के साथ मीटिंग की, उनमें चरनिया, गरीड़ा, किरतपुर, जोहलूवाल, करणपुर, बुर्जकोटियां और पपलोहा गाँव के सरपंच शामिल थे। उन्होंने कहा कि कालका उपमंडल के कई गाँव में अवैध माइनिंग की शिकायतें मिल रही हैं। उन्होंने कहा कि यदि किसी गाँव में अवैध माइनिंग की जानकारी मिलती है तो संबंधित सरपंच सीधी इसकी जानकारी दे सकता है, ताकि ऐसी गतिविधियों पर अंकुश लगाने के साथ साथ अवैध माइनिंग पर संलिप्त लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। एसडीएम कालका रुचि सिंह बेदी ने यह भी कहा कि सरपंच यह भी सुनिश्चित करे कि पंचायती ज़मीन पर किसी प्रकार की अवैध माइनिंग न हो। उन्होंने कहा कि उपायुक्त महावीर कौशिक पंचकूला के निर्देशानुसार जिला में अवैध माइनिंग को रोकने के लिए एक मुहिम चलाई जा रही है और इस दिशा में लगातार छापेमारी की जा रही है। उन्होंने कहा कि अवैध माइनिंग को रोकने में काफ़ी हद तक सफलता भी प्राप्त हुई है, परंतु सरपंचों के सहयोग से ही अवैध गतिविधियों पर पूर्णतः अंकुश लगाया जा सकता है। उन्होंने सरपंचों से आह्वान किया कि अवैध माइनिंग से संबंधित किसी भी सूचना को उनसे साझा करें और अवैध माइनिंग के खिलाफ चलाई जा रही इस मुहिम में जिला प्रशासन का सहयोग करें।